कि आज मैं आपको बताने वालों कि किस तरह से आप एक जॉगर स्पैन को स्टाइल दर सकते हो जब कभी आप जॉगर स्पैंटे हो तो आपको पांच चीजों का थायल रखना है पॉइंट नमबर वन फिट फिट बहुत इंपॉर्डन है जैसे कि आप देख जोगर स्पैंट हमेशा स्किनी फिट ही होना चाहिए जैसे कि एक फोर एक्जामपल आपको 30 साइज है तो आप 29 जरूर ट्राइगरे और 30 भी ट्राइगरे और देखे कि कुन सा जाधा बेटल फिट है पॉइंट नमबर टू जावर्स को हमेशा स्नीकर के साथ ही पैने जैसे कि आप देख सब्सक्राइब काफी अच्छा लुक आता इस पर तो आइबुर सजेस्ट की स्नीकर के साथ ही आप पहना है इस तरह दो नो शॉप शॉक्स अगर फुल लेंग पहनेंगे तो उससे पुरा दिखे का पुरा आउट फिट खराब जाए पुरा लुक खराब हुजाए इसलिए नो शॉप पहना है पॉइंट नमबर फोर आप ट्राय करें जॉबस पाहन को टीशिट के साथ ही पहनने के लिए शुर्ट के साथ उतना अच्छा लूप नहीं आता है टीशिट आपके साथ ज्यादा अट्रैटिव लगते जैसे कि आप देग रहे हैं टीशिट पहना है ट्राय करें मैचिंग टीशिट और मैचिंग शूज तो थोड़ा ज्यादा अट्रैटिव लोक आगा है पॉइंट नमबर फाइफ आप टीशिट को टकिन करें तकिन करने के बाद आपको बोर टाय बालना इस तरह से डिटेलिंग बहुत इंपोर्टेंट है इसमें फुरे लुक के लिए तो बोर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और प्लीज सब्सक्राइब सब्सक्राइब प्लीज सब्सक्राइब